दोस्तों, क्या आपकी आवाज़ भारी है और इस भारीपन के कारण आप ऊंचे स्वरों को और निचले स्वरों को सही से नहीं लगा पाते हैं या कोई भी गाना गाते वक्त आपको बहुत मुश्किल होती है? तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए अंत तक, जिसमें मैं शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसे टिप्स जो आपके head voice को तो डेवलप करेगा ही करेगा और Chest Voice को भी बहुत अच्छे से बूस्ट देगा। तो चलिए देखते हैं। कोई भी गाना जब आप गाते हैं तो आपने नोटिस किया होगा कि एक गाने में ऊपर के स्वर और नीचे के स्वर और मध्य सप्तक के स्वर समान रूप से मिक्स्ड होते हैं। तो उस गाने को सही रूप से, सही ढंग से निभाने के लिए आपकी आवाज़ का तीनों सप्तक में, तार सप्तक, मध्य सप्तक और मंद्र सप्तक में अच्छे से फ्लो होना बहुत आवश्यक है। लेकिन क्या होता है कि जब हमारी आवाज़ काफ़ी भारी होती है और नेचुरली भारी होती है या फिर उम्र के हिसाब से आपके आवाज़ में एक भारीपन सा आ जाता है, तो हम उस गाने को सही ढंग से निभाने में अक्षम रहते हैं। तो इस वीडियो में आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे टिप्स शेयर करूंगी कि आप एटलीस्ट एक गाने को अपने हिसाब से निभा पाएंगे और धीरे-धीरे इस डायरेक्शन में आप कोशिश करते रहेंगे तो आपको सफलता ज़रूर प्राप्त होगी दोनों दोनों वॉइसेस को डेवलप करने में, head voice को भी और Chest Voice को भी। सबसे पहले देखते हैं कि हमारा जो Chest Voice है उसका क्या फ़ायदा होता है। Chest Voice का ये फ़ायदा होता है कि Chest Voice के जो वाइब्रेशंस हैं, चेस्ट में जो वाइब्रेशंस आपके उत्पन्न हो रहे हैं जब आप Chest Voice को यूज़ कर रहे हैं या उस उस वॉइस से आप गाना गा रहे हैं, तो ये जो चेस्ट के वाइब्रेशंस हैं ये ज़्यादा से ज़्यादा प्रखर होने लगते हैं अगर आपका Chest Voice डेवलप्ड हो। जैसे कि हमें आ, मुझे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं कि क्या मैं Chest Voice से गा रही हूँ, गा रहा हूँ, या क्या मेरी आवाज़ stomach voice वाली है या ब्लेंडेड है। तो इसका आप खुद ही इसको इसका निर्णय ले सकते हैं कि मेरा मेरी आवाज़ ज़्यादा ज़्यादा Chest Voice को यूज़ करती है या stomach voice को यूज़ करती है। अगर आपकी आवाज़ में नेचुरल गूंज है लोअर ऑक्टेव्स में, तो ऑक्टेव के स्वरों में, तो आपकी आवाज़ डेफिनेटली Chest Voice को यूज़ करती है। और इसको ये भी कह सकते हैं कि आपका Chest Voice डेवलप करने से आपकी आवाज़ में गूंज की बढ़ोतरी होगी। तो अगर आप Chest Voice को डेवलप करने के तरीके अपनाएंगे तो कोई भी गाना जब आप गाएंगे तो निचले वाले जो स्वर हैं उन स्वरों को गाते वक्त आपके चेस्ट के वाइब्रेशंस और बढ़ने चाहिए और उससे जो गूंज प्रोड्यूस होगा वो और भी ज़्यादा इम्प्रूव होना चाहिए अगर आप इन तरीकों को फॉलो करेंगे तो।
तो उनमें से एक तरीका ऐसा है कि मैं जब छोटी थी और मैं स्कूल जाती थी और स्कूल बस से जाती थी। स्कूल बस की खिड़कियाँ जनरली बंद ही होती हैं, बच्चों को जो स्कूल बसेस ले जाती हैं। तो कांच के विंडोज़ होते थे और ज़्यादातर मैं खिड़की के पास ही बैठती थी। तो काफ़ी आधा घंटे का, आधे घंटे का टाइम मुझे मिल जाता था। मैं कोई ना कोई गाना गुनगुनाती थी, गुनगुनाती थी, गाती थी, अपने ही मन में गुनगुनाती थी, गाती थी। और क्या होता था कि मैं, क्योंकि मैं खिड़की के पास बैठी हूँ तो खिड़की से मेरा मुंह का डिस्टेंस इतना होता होगा या कभी-कभी और भी पास जाके गाती थी। तो इससे क्या होता था कि वो जो खिड़की, खिड़की के पास जब मैं गा रही हूँ, कांच की खिड़की के पास जब मैं गा रही हूँ, उससे जो रिफ्लेक्शंस मुझे मिलते थे, क्योंकि मैं Chest Voice से गाती थी या फिर जब आप कोई भी गाना गुनगुनाएंगे तो आप जनरली Chest Voice से ही गुनगुनाते हैं, तो उसमें आपका Chest Voice ज़रूर यूज़ होता होगा। पर आपके Chest Voice को अगर और आप डेवलप करना चाहते हैं तो ये तरीका ज़रूर अपनाइए कि कोई भी कांच का विंडो अगर हो, उसके सामने जब, जब आप गाएंगे तो आपके अंदर के जो वाइब्रेशंस है, चेस्ट वाइब्रेशंस है, वो आपके मुंह से बाहर जा रहे हैं और वो जाके कांच से टकरा रहे हैं और वहाँ से रिफ्लेक्शन आ रहा है, and that is causing the amplification of your chest vibrations. Of course आप बोलेंगे कि ये एक्सटर्नल वाइब्रेशंस कैसे इंटरनल वाइब्रेशंस को हेल्प करेगा? करता है। आपने रेजोनेंस का फंडामेंटल तो ज़रूर सुना होगा, तो उसी के तहत आप देखेंगे कि जो एक्सटर्नल वाइब्रेशंस है वो अगर कहीं उसके सिमिलर फ्रीक्वेंसी से मिल जाए तो वो और भी बूस्ट होता है, राइट? तो आप इसको ट्राई कीजिए, कभी किसी कांच के विंडो के सामने जाइए और कम से कम छः इंच की दूरी होनी चाहिए, उससे भी कम हो सकता है। आपको देखना पड़ेगा कि आपकी आवाज़ के लिए वो डिस्टेंस कितना है। अब मान लीजिए ये कांच, ये कांच का विंडो है, तो मैंने अगर इतनी दूरी से कोई गाना गाया, सलोना सा सजन है और मैं हूँ, तो और भी इसको क्लोज करूं तो सलोना सा सजन है और मैं हूँ, तो आप देखेंगे जितना आप पास जाते जाएंगे कांच के तो आपको वो वाइब्रेशंस और प्रखर महसूस होने लगेंगे और फिर आपको बहुत अच्छा लगने लगेगा। और वो जो अच्छा लगने वाली जो फीलिंग है वही आपको लेना है और अच्छे से। तो ऐसे कर कर के आपका एक मोटिवेशन बनेगा कि मैं इस गाने के इस पर्टिकुलर हिस्से को, अब जैसे सलोना सा सजन, राइट, जिया में एक, अब मेरी आवाज़ जैसे जैसे ऊंचा ऊंचे की तरफ जा रही है तो Chest Voice से ऊपर चला जाता है वो, फिर वो हेड में चला जाता है। तो इसलिए आपको एक गाने का एक पोर्शन लेना है और उस पोर्शन को बस वो वाइब्रेशन जितना चाहे आप वो जितन, जितनी देर तक आप उसको लेना चाहेंगे उतनी देर तक उतना ही पोर्शन गाएं। सलोना सा सजन है और मैं हूँ। अब जैसे कोई कोई वर्ड्स में वाइब्रेशंस बहुत ज़्यादा एम्पलीफाई होके आते हैं, जैसे म वाले वाइब्रेशंस, जैसे ओमकार की का अगर आप रियाज करेंगे तो उसमें भी वही होता है कि जो म का जो वाइब्रेशन है वो और अच्छे से आपको अपने अंदर लेना होता है। इसलिए कभी-कभी किसी प्रैक्टिस में बोलते हैं कि म को प्रोलॉन्ग कीजिए। जैसे ओम गाएंगे तो ओम, तो ओ को छोटा और म को बड़ा कीजिए, ऐसे किसी किसी प्रैक्टिसेस में बोलते हैं। And I also suggest the same thing. Coming back to जो हमारा चल रहा था डिस्कशन, तो ये काम आप ज़रूर कीजिए, इस इस तरीके को ज़रूर अपनाइए। ये है एक तरीका जिसमें आपका वाइब्रेशन सीधा-सीधा आपको रिफ्लेक्ट होके वापस आएगा और एम्पलीफाई होके वापस आएगा। इसी को अब इसमें एक एक डिपेंडेंसी ये है कि आपको कांच मिलना चाहिए, कांच का कोई विंडो मिलना चाहिए या वो सिचुएशंस होने चाहिए। अगर आपका वो सिचुएशन नहीं है पर फिर भी आपको ये प्रैक्टिस करना है तो आप अपने हथी अपनी हथेली लीजिए, ऐसे कर लीजिए हथेली को और मुंह के सामने रख लीजिए और वही चीज़ आप इसमें भी दोहराएंगे। ऐसे आपको कप करना है और ऐसे रखना है और कोशिश कीजिए ये नाक से और मुंह से कवर हो जाए। ऐसे बिल्कुल मुंह से कवर करेंगे तो नाक के नाक से जो हवा आती है या नाक से जो भी वाइब्रेशंस, कुछ वाइब्रेशंस नाक की तरफ से भी आते हैं, तो उनको भी आपको लेना है। तो दोनों को कवर कीजिए और फिर गाइए। सलोना सा सजन है और मैं हूँ। तो ऐसे करके आप अपने Chest Voice को इम्प्रूव कर सकते हैं काफ़ी हद तक। और बिलीव इट और नॉट, मैंने ये तरीका मुझे किसी ने उस वक्त बताया नहीं था, and I am talking about when I was in sixth grade, seventh grade. तो मैं करती थी, अपने आप ही करती थी और बस मन में आया तो करने लगती थी। और मेरा इम्प्रूवमेंट, मेरी वॉइस का जो इम्प्रूवमेंट हुआ गूंज का मेनली निचले के निचले स्वरों का की जो गूंज है वो इतनी ज़्यादा इम्प्रूव हुई कि आगे चल के मुझे उसका काफ़ी फ़ायदा हुआ। तो ये रहा आपका Chest Voice का इम्प्रूवमेंट का तरीका। चलिए ट्राई कीजिए और बताइए कमेंट सेक्शन में। और अगर आपने अब तक SCBRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SCBRIBE कीजिए, लाइक कीजिए और नोटिफिकेशंस ऑन कीजिए ताकि आपके फीड में ये सारे नोटिफिकेशंस आ जाए, नोटिफिकेशंस आपके फ़ोन पे आए और आपको और भी लाभ हो इन ट्यूटोरियल्स का, जिसमें मैं टिप्स शेयर करती हूँ। कुछ ट्यूटोरियल्स और भी हैं जो जिसमें मैं गाने कैसे गाएंगे या पर्टिकुलर कोई एक गाना है उसके नोट्स या फिर उस गाने को कैसे निभाया जाए वो भी शेयर करती हूँ। तो चलिए SCBRIBE कीजिए अगर नहीं किया है तो, और आगे देखते रहिए। हम लोग आगे के चैप्टर में देखेंगे कि head voice को कैसे किक इन किया जाए या फिर head voice को कैसे स्टार्ट किया जाए, किक स्टार्ट किया जाए। अब आते हैं head voice की तरफ, जिसमें मैंने नोटिस किया है कि जिनकी आवाज़ भारी है, उस भारीपन की वजह से हम लोग इतना ज़्यादा stomach voice यूज़ करने लगते हैं क्योंकि आवाज़ नेचुरली भारी है। तो stomach voice ही बचपन से ही stomach voice से ही गाते हैं लोग। You know, जब हम छोटे होते हैं तो जैसे I grew up in a family with a very strong discipline, तो uh, मुझे कहा जाता था कि ज़ोर से गाओ नहीं तो गाना नहीं हो पा रहा है तुम्हारा, you know, कुछ नहीं हो पा रहा है, तो मुझे ज़ोर से गाना है <laughs> यही मेरा मोटो था। तो नेचुरली मेरा stomach voice बहुत स्ट्रॉन्ग था, पर उससे क्या होता था कि एक सर्टन पॉइंट से बाहर ऊंचा वो नहीं गा पाते थे हम लोग, you know मैं तो जैसे लता जी का कोई गाना आप लेंगे तो generally D, D sharp, E, इन्हीं स्केल पे जनरली वो गाने होते हैं, और उन गानों को ओरिजिनल स्केल में गाना मेरे लिए बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं होता था। तो यही मैंने भी नोटिस किया है और मैंने अभी अभी तक जितने भी मेरे स्टूडेंट्स रहे हैं उनसे भी उनके उनके जर्नी को भी मैंने ऑब्ज़र्व किया है। तो ये काफ़ी लोगों की समस्या होती है कि जिन जो लोग बचपन से ही stomach voice यूज़ करते हैं या जिनकी आवाज़ नेचुरली भारी होती है, उनके लिए एक सर्टन स्केल पे, एक सर्टन नोट से बाहर, स्वर से बाहर वो नहीं गा पाते हैं। इसके लिए एक नायाब सा तरीका है, अनोखा, बिल्कुल अनोखा तरीका जो आपने कहीं भी नहीं सुना होगा, तो वो आपको आज मैं शेयर करने वाली हूँ विथ सम एग्जाम्पल्स। तो इस तरीके में हम एक एग्जाम्पल लेंगे। अब जैसे ये गाना है धीरे धीरे मचल, मैंने यहाँ पे मेरा जो नेचुरल स्केल हुआ करता था एक ज़माने में वो था जी शार्प, तो मैं उस जी शार्प में इस गाने को थोड़ा गाने की कोशिश करूँगी और आपको ये देखना है कि मेरी आवाज़ इस स्केल में कैसी है, और फिर हम लोग एक ऐसा तरीका अपनाएंगे, फिर आपको नोटिस करना है कि head voice कहाँ पे जाके किक इन हो रहा है। ओके, हम्म, धीरे धीरे मचल ए दिले बेकरार कोई आता है, धीरे धीरे मचल ए दिले बेकरार कोई आता है, यूं तड़प के न तड़पा मुझे बार बार कोई आता है, धीरे धीरे मचल। तेरे दामन की खुशबू हवाओं में है, तेरे कदमों की आहट फजाओं में है, मुझको करने दे करने दे सोला सिंगार कोई आता है। तो ये था नेचुरल स्केल पे या जी जी शार्प। ऐसे बहुत से लोग होंगे, लड़कियों में मैं मेनली बोलना चाहती हूँ, जो जिनकी आवाज़ काफ़ी वज़नदार है और उन उनके लिए जी शार्प ही उनका स्केल है और उनको शायद बहुत दुख होता होगा कि वो लता जी के गाने करियोके पे नहीं गा पाती हैं या फिर गाने के लिए आप आ, उन लोगों को बहुत ज़्यादा अलग अलग तरीके अपनाने पड़ते हैं, तो ये मुश्किल आती है और मैंने नोटिस भी किया है काफ़ी सारे लोगों में ये होता है। तो ये उन स्पेसिफिकली ये उनके लिए है, ये पर्टिकुलर पोर्शन उनके लिए जी शार्प ही स्केल है। अब जैसे ब्रेन को पता है, आप आपकी आवाज़ अगर बचपन से ही एक जैसे एक सर्टेन तरीके की है और एक उम्र आते आते आपकी आपके ब्रेन को इतना गहरे तरीके से पता चल जाता है कि ये स्केल मेरे इस स्केल में मुझे ऐसे ही गाना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, एक कोई भी गाना, आपका फेवरेट गाना, अब जैसे ये वाला गाना मैंने लिया, अगर आपका स्केल जी शार्प है तो आपको क्या करना है, एक बहुत सिग्निफिकेंटली ऊंचा एक स्केल पिक करना है जिसमें आप अपने रियल आवाज़ या आपके stomach voice से आप गा ही नहीं पाएंगे। आपको एक ऊंचे स्केल में जाने के लिए आपको गुनगुनाने की ज़रूरत पड़ेगी या फिर आपके head voice को किक इन करना ही पड़ेगा, ठीक है। आपको एक आध स्केल ऊंचा नहीं लेना है, ये आपको नोटिस करना है कि जी शार्प अगर आपका स्केल है तो ए या ए शार्प में कर लेते हैं, बात ख़त्म हो जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आप मत करना ऐसा। आपको जी शार्प, आपने अगर जी शार्प आपका नेचुरल स्केल है तो आपको मिनिमम सी शार्प से ही ऊपर जाना है, तभी जाके आपके ब्रेन को लगेगा कि इसमें तो हम गा ही नहीं सकते हैं, नॉर्मल गाना हम गा ही नहीं सकते हैं, पर मुझे गाना है, कैसे गाएंगे? तो ब्रेन ही आपका खुद डिसाइड करेगा कि मुझे गाना कैसे है, ठीक है। तो देखते हैं, let's see C sharp, okay.
धीरे धीरे मचल ऐ दिले बेकरार, कोई आता है धीरे धीरे मचल, तेरे दामन की खुशबू हवाओं में है, तेरी कदमों की आहट फजाओं में है, मुझको करने दे करने दे सोलह सिंगार, कोई आता है। तो इसमें आपने हज़ार कोशिश की फिर भी आप अपना stomach voice यूज़ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अगर आपने जी शार्प में ही अपनी पूरी लाइफ उसी स्केल में गाया है तो C sharp is impossible for you to sing on sing with your stomach voice, ठीक है। तो उसमें आपकी आवाज़ इनिशियली बहुत पतली होगी। फिर आ, मुझे जैसे एक मेरी स्टूडेंट ने रिसेंटली कहा, और इनफैक्ट मैं भी उस दौर से गुज़र चुकी हूँ जिसमें मैं मेरी वॉइस में काफ़ी सारे चेंजेस आए हैं और आज मैं जो गाती हूँ वो बहुत ही अलग गाती हूँ। और बचपन में मैं मेरी आवाज़ बिल्कुल stomach voice वाली थी, मुझे और कुछ पता नहीं था आगे का। Head voice chest voice किसी ने इतना अच्छे से नहीं समझाया था मुझे, तो मुझे आता भी नहीं था समझ में, और ज़ोर से गाना है, खुल के गाना है, इस वजह से वो सारे कुछ एक्सप्लोर मैं नहीं कर पाई थी। लेकिन एक टाइम ऐसा आया जब काफ़ी सारे चेंजेस हुए, जब मैं बड़ी हो रही थी तो आवाज़ में, हर एक की आवाज़ में बदलाव आता है, लड़कों में बहुत ज़्यादा बदलाव आता है और उनका स्केल फटाक से चेंज हो जाता है, नीचे चला जाता है। लेकिन लड़कियों में भी किसी किसी में ये चेंजेस आते हैं, थोड़े रिलैक्स्ड चेंजेस आते हैं। तो उनमें से मैं एक लड़की थी जिसको कुछ कुछ चेंजेस होने लगे थे और काफ़ी सारे साल मेरे उसमें गए कि मुझे समझ में नहीं आता था कि मैं कैसे गाऊं, क्योंकि एक पॉइंट के बाद, एक स्वर के बाद, जैसे माँ या पा के बाद मेरी मेरे लिए गाना इम्पॉसिबल था। stomach voice मेरे लिए माँ या पा से ऊपर मैं गा ही नहीं पाती थी। फिर मुझे कुछ साल वेट करने के बाद फिर मुझे धीरे धीरे आया, you know ये ये कुछ कुछ आइडियाज़ आए कि अच्छा ठीक है, मैं ऐसे ऐसे ट्राई करती हूँ। So believe it और not, I have gone through this also. तो इसीलिए मुझे लगा कि ये वीडियो आप सबके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होगा और आप इसको ज़रूर देखिए। तो इसमें मैंने क्या किया है कि एक ही गाना जो मैंने बचपन से शायद जी शार्प में ही गाया होगा, उसको मैंने एकदम से उठाया है सी शार्प पे, और मुझे मेरे ब्रेन को पता है कि नहीं गा पाऊँगी मैं stomach voice में, इसलिए उसने क्या किया, उसने सीधा head voice को ही किक किया। अच्छा, अभी आप कहेंगे कि मुझे कैसे पता चलेगा कि ये head voice है? आपको head voice, जैसे आप, आप, आप में से काफ़ी लोगों को शायद ऐसा लगता होगा कि head voice is false voice या फॉल्सेटो। नहीं है, ये गलत बात है। Head voice is head voice, जिसमें आवाज़ तो गले से ही आ रही है, लेकिन हेड में वाइब्रेशंस आपके महसूस होंगे। बहुत ऊंचा अगर आप स्वर लेंगे, अब जैसे सी शार्प है, सा पा सा, तो मुझे हेड में वाइब्रेशन सुनाई दे रहे हैं। अब जबकि जो नीचे वाला Chest Voice है सा, इसमें मुझे Chest Voice, चेस्ट वाइब्रेशंस आ रहे हैं, पा पा, बहुत अच्छे से मुझे चेस्ट वाइब्रेशंस आ रहे हैं। तो जैसे जैसे आपका स्वर नीचे लगता जाएगा तो उसमें Chest Voice का ज़्यादा बोलबाला रहेगा और जैसे जैसे आप ऊंचे जाते जाएंगे तो आपका head voice उसमें ज़्यादा बोलेगा। तो यही है कि हमारे सब में, हम सब में head voice, chest voice होते हैं, लेकिन हम बचपन से ही शायद ऐसी कंडीशनिंग में बड़े हुए हैं या फिर हमार, हमें उतना एक्सपोजर रहा नहीं है कि हम stomach voice के अलावा भी कुछ और है उसको भी एक्सप्लोर करें। तो इन सब की वजह से हम में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनकी आवाज़ भारी तो भारी ही रह जाती है और हम कुछ अच्छे से ठीक से गा नहीं पाते, निभा नहीं पाते हैं। तो इसके लिए आपको ये करना है कि एकदम तुरंत आपको, अ, डिफरेंस नज़र आएगा। आपने अगर अचानक से एक वही गाना ऊंचे स्केल में गाया तो initially you are going to, initially you are going to have difficulties, क्योंकि आपको लगेगा ये आवाज़ मेरी है ही नहीं। मेरी एक स्टूडेंट ने कल ही मुझसे कहा कि उन्होंने ट्राई किया बहुत अच्छे से और, अ, सक्सेसफुल रही अंत तक, and, uh, she actually was very happy by the end of the class. पर, uh, वही है कि एक टाइम में, uh, you know when you are trying all these things, आपको लगता है ये आवाज़ मेरी है ही नहीं। फिर वो एक द्वंद्व हो जाता है अपने अंदर ही कि ये मेरी आवाज़ नहीं है, फिर भी मैं इस आवाज़ से कैसे गाऊं, इस गाने को कैसे निभाऊं। तो आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि जिस आवाज़ से आप अब तक गाते आए हैं तो गले में ये सारी आवाज़ें आपके म-, गले के मसल्स के थ्रू आ रहे हैं, राइट। तो ये गले के जो मसल्स हैं, हम में जिन, जिनकी आवाज़ काफ़ी भारी है, वो मसल्स बहुत, you know, it's, it's a bigger bulk of muscles, और जो भी मसल्स जिन, जिसकी वजह से वॉइस प्रोड्यूस हो रहा है वो काफ़ी, अम, बल्क हैं और वो, अम, वो पूरे, पूरे के पूरे वॉइस प्रोड्यूस करने में लग जाते हैं भारी आवाज़ में। जबकि जैसे ही आप आवाज़ को थोड़ा और कहीं डिविएट करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर ऊंचे आवाज़, ऊंचे स्वर में गाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उसमें ब्रेन को पता ही है कि मैं पूरा का पूरा बंच ऑफ मसल यूज़ नहीं कर पाऊँगा। Then it starts to use only a certain section of muscles, जिससे head voice प्रोड्यूस करने में सक्षम हो हम लोग। ओके, तो वो जो head voice वाले मसल्स हैं वो बहुत पतले होते हैं और प्रोपोर्शन में कम होते हैं, तो वो ऑलरेडी वीक होते हैं, ऑलरेडी वीक हैं अगर आपने उनको सही ढंग से अब तक इस्तेमाल नहीं किया है। तो आपको करना ये है कि जैसे ही आप head voice यूज़ करना शुरू करेंगे आपको नज़र आएगा कि ये मेरी आवाज़ है ही नहीं, आपकी ही आवाज़ है। तो आपको करना ये है कि ये जो एक्सरसाइज मैंने बताया है, तो आपको अपने ही अंदर वो फीलिंग लानी है कि ये मेरी आवाज़ है और इसको मैं बढ़ाऊंगी या इसको मैं बढ़ाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। लेकिन आपको पेशेंस के साथ काम लेना है, अपने आप के प्रति पेशेंस, अपने आप के प्रति प्रेम के साथ काम लेना है। तो कैसे करेंगे? तो वही गाना सी शार्प में, धीरे धीरे मचल है दिले बेकरार। अब जैसे head voice देखा जाए तो बहुत पतली ही होगी अगर आप पहली बार कोशिश कर रहे हैं तो। इसको आपको बहुत पास लेके आना है। ये जो भी मटेरियल है, आप, मैंने अभी इस एक नोटबुक ली है, आपके पास न्यूज़पेपर मत लीजिए, वो बहुत ही पतला है, लेकिन कोई सख्त चीज़ जो रिफ्लेक्ट करने में हेल्प करे आपकी आवाज़ को, तो उसको काफ़ी मुंह के पास लेके आना है ताकि आप अपनी ही आवाज़ को रिकग्नाइज़ कर पाएँ, अपनी ही आवाज़ को सुन पाएँ अच्छे से और उसको अपना पाएँ। ठीक है, तो ये एक्सरसाइज आपके लिए है, आपके सिस्टम के लिए है, आपके ब्रेन के लिए है, more than your muscles, your vocal muscles. Okay, धीरे धीरे मचल है दिले बेकरार, कोई आता है। तो शुरू में आप एक ही लाइन बार बार गाइए, वही आपका रियाज है। और head voice को डेवलप करने के लिए आपको थोड़ी और मेहनत करनी पड़ेगी। आपने अगर रेगुलर रियाज में इतने साल आपने बिताए हैं तो वो अलग रख दीजिए, उसका स्केल अलग रहेगा और वो वहीं रहेगा, उसको कोई भी इम्पैक्ट नहीं होगा इस एक्सरसाइज से, इतना आपको जान लेना है। तो ये जो एक लाइन है गाने की जिससे आपने शुरुआत की है, उसी को आपको थोड़े थोड़े टाइम के बाद थोड़ा थोड़ा करके आपको वही लाइन गानी है और या फिर एक पर्टिकुलर गाना ले लीजिए और उसी का एक पैराग्राफ स्थायी ले लीजिए या अंतरा ले लीजिए कोई भी, तो उसी को आपको थोड़े थोड़े टाइम के बाद you have to keep coming back to it and then आपको उसको गाना है और पेशेंस के साथ काम लेना है। ऐसा नहीं है कि एक दो बार गाया छोड़ दिया, नहीं होने वाला है मेरे से। तो आपको उस उस चीज़ को अगर आपको अपनाना है या उस गाने को सही से निभाना है ओरिजिनल स्केल पे, तो आप ये कोशिश कर ही सकते हैं, ये अपने लिए ही करेंगे, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात ये है, एक तो ये टेक्निक है कि आप कुछ अपने हाथ में ले लीजिए और उसको इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन जिसको बोलते हैं कि इंस्टेंट आपको समझ में आ रहा है कि अच्छा हाँ मेरी आवाज़ अच्छी लग रही है, अच्छी सुनने में आ रही है। भले ही आप अगर आपके सामने कोई और बैठा है या फिर आपका दोस्त, आपके फैमिली मेम्बर्स या जो भी है, you know, आप जब गाते हैं तो वो लोग सुनते हैं और उनसे उन्होंने कुछ you know कह दिया कि अरे ये तो गलत सुनाई दे रहा है, ये क्या गा रहे हो, हो सकता है ये। तो इनिशियल फ्यू डेज़ या इनिशियल फ्यू प्रैक्टिसेस आपको एक बिल्कुल अलग जगह में बैठ के अपने आप को बिल्कुल अपने आप को तैयार करना है, मेंटली भी एंड फिज़िकली भी, कि ये आपका गोल है, करेंगे, ठीक है। और किसी ने कुछ कह दिया तो उसको कान में नहीं लेना है, because this is for you, is this is what you are doing for yourself. दूसरा तरीका ये है कि रिकॉर्डर अगर आपके पास है, कोई भी सस्ता सा रिकॉर्डर ले लीजिए, मतलब फ़ोन के साथ कितने तरीके के माइक्स आते हैं आजकल, तो कोई भी रिकॉर्डर ले लीजिए या फ़ोन ही ले लीजिए, ठीक है। तो फ़ोन पे ही अगर आप रिकॉर्ड करेंगे, जैसे जैसे आप गाएंगे मुंह के पास लाके और फ़ोन अलग से रिकॉर्ड कर लीजिए और फिर उसको सुनिए और उसको रख दीजिए एक जगह पे कि चलो आज के डेट में मैंने ये शुरू किया है, मैं let me keep practicing the same technique, let me come back to it after fourteen days. चौदह दिन के बाद वापस आइए और रिकॉर्ड कीजिए और फिर अपना गाना दोनों को कंपेयर कीजिए। फिर आप देखेंगे कि जो आपका वॉल्यूम है, जो आवाज़ आपकी इतनी पतली सुनाई दे रही थी, उसमें ज़रूर बढ़ोतरी होगी। मतलब मेरा 200% विश्वास ये है कि आपका इम्प्रूवमेंट होगा ही होगा, because it's all about muscles and you are working with very tiny set of muscles. पूरे के पूरे मसल्स को आप यूज़ नहीं कर रहे हैं, बिल्कुल छोटे से सेक्शन को यूज़ कर रहे हैं head voice के लिए, और इसमें आपका इम्प्रूवमेंट होगा ही होगा।
तो ये ज़रूर कोशिश कीजिए और नीचे लिखे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपने कब शुरू किया and then come back to it to this video after two weeks. दो हफ्ते के बाद वापस आके लिखिए कि इम्प्रूवमेंट हुआ कि नहीं। और आप मुझसे सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में कनेक्ट कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, और मुझे बताइए कि आपको ये फ़ायदा हुआ कि नहीं। और ये सारा प्रैक्टिस करने के बाद, ये सारे तरीके धीरे धीरे अपनाने के बाद, एंड इसको टाइम लगेगा। एक तो आप Chest Voice को यूज़ करेंगे, Chest Voice को बढ़ावा देंगे वाइब्रेशंस के के थ्रू। दूसरा ये आप head voice को भी इस्तेमाल करेंगे। अब आप बोलेंगे पहले तो Chest Voice, फिर अब सर पे चढ़ के <laughs> गाना है head voice के साथ करना है, ये आप खुद के लिए कर रहे हैं। तो अगर आपको एक गाने को सही तरीके से निभाना है तो आप कर ही सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि आप नहीं कर सकते हैं। कीजिए और मुझे बताइए कि कैसा रहा आपका प्रैक्टिस, और पहले आप इस गाने को कैसे गाते थे और अब आप इस गाने को कैसे गाते हैं, इसको भी आप अपने अपने लिए आप रिकॉर्ड करते रहिए और सुनते रहिए। तो आपको वो जो इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन मिलेगा या इंस्टेंट वैलिडेशन जिसको बोलते हैं कि अच्छा मैंने अच्छा क्या काम किया है, थोड़ा इम्प्रूवमेंट हो रहा है, तो अपना ही इम्प्रूवमेंट देख के आप खुश हो जाएंगे। फ़िलहाल तो मैं कहूँगी कि ये तरीकों को जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो try to stay away from public performances, मतलब लोगों के सामने गाना या कुछ ट्राई कर रहा हूँ मैं, आप सुनिए कैसा लग रहा है, किसी के दूसर किसी दूसरों के ओपिनियन से दूर रहिए थोड़ा, क्योंकि आपको पहले तो खुद को तैयार करना है और फिर जाके लोगों को सुनाना है। एक बार आप खुद सक्षम हो गए फिर लोग आपकी वाहवाही तो करेंगे ही। तो चलिए आज के लिए इतना ही। आपने अगर SCRIBE नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिए और कमेंट कीजिए कि क्या कैसा रहा ये वीडियो, लाइक कीजिए। अगले वीडियो में मैं क्या लाऊं वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए, और तब तक के लिए आज्ञा चाहती हूँ। बाय।